हेलो एवरीवन, तो मैं आज आपको क्या बताने जा रही हूँ कि हमारे जो nurse होती है, नर्सेज, उनके क्या रोल्स हैं और जो उनके क्या फंक्शन होते हैं। जो रोल्स और जो फंक्शंस होते हैं ना nurse के, वो दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं। एग्जाम्स में क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चंस आता ही होता है कि रोल्स पूछ लेते हैं या फिर फंक्शन पूछ लेते हैं। अगर इनमें से कुछ भी पूछे तो हम दोनों, हमें क्या लिखना होता है, सेम ही चीज़ क्या करनी होती है, एक्सप्लेन करनी होती है। तो आप सभी जानते हैं कि nurse कौन होता है, जो हॉस्पिटल्स के अंदर पर्सन को क्या देती है, केयर प्रोवाइड करती है। तो इसके क्या क्या रोल्स होंगे, क्या क्या फंक्शन होंगे, वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। देखिए, फर्स्ट हमारी जो nurse का रोल है that is the care giver, कि जो nurse होती है वो हमारी क्या होती है, केयर गिवर होती है। जब कोई पर्सन है वो क्या होता है, इल हो जाता है, बीमार हो जाता है, वो हॉस्पिटल में जाता है, तो वहाँ पे nurse उसको क्या करती है, केयर प्रोवाइड करती है। उसकी क्या करती है, केयर करती है, उसके खाने का ध्यान रखती है, उसको कब मेडिकेशन देनी है, कोई भी केयर देनी है पर्सन को, हेयर केयर लगा लो, बात करवा लो, कोई भी चीज़ है उन समय पर्सन की क्या करती है, हेल्प करती है, उसको क्या करती है, केयर प्रोवाइड करती है। तो फर्स्ट रोल हमारा क्या है, केयर गिवर। तो nurse को हम क्या बोल सकते हैं, केयर गिवर, उसका क्या एक रोल है या फिर फंक्शन है। सेकेंड है हमारा clinical and ethical decision maker. वो क्या होती है, क्लिनिकल और एथिकल डिसीजन मेकर का मतलब वो है कि अकॉर्डिंग टू पर्सन की सिचुएशन को देख के वो क्या कर सकती है, डिसीजन ले सकती है कि उसको क्या परफॉर्म करना है, कौन सी मेडिकेशन देनी है, कौन सी केयर प्रोवाइड करनी है। अगर डॉक्टर वहाँ पे एबसेंट है तो उसके पास इतनी अथॉरिटी होती है कि in the absence of the doctor she will provide best medical treatment to the patient. ठीक है, जो पेशेंट के लिए क्या होता है, हेल्पफुल होता है, वो उसको क्या दे सकती है, एक अच्छा ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं, उसके लिए एक अच्छा डिसीजन ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल पर्सन को क्या हो रहा है, सीवियर पेन हो रहा है, तो nurse क्या कर सकती है कि उस पेन के अकॉर्डिंग उसको कौन सी बेस्ट मेडिकेशन प्रिस्क्राइब करनी चाहिए, देनी चाहिए, nurse क्या कर सकती है, वो उसको वो प्रोवाइड कर सकती है। ठीक है, थर्ड हमारा प्रोटेक्टर। प्रोटेक्टर का मतलब क्या है, प्रोटेक्ट करना। Nurse क्या करती है, हमारे क्लाइंट्स को प्रोटेक्ट करके रखती है। प्रोटेक्ट मतलब उसको कोई और, जैसे पर्सन हॉस्पिटल है तो हॉस्पिटल में रहते हुए उसको और कोई इन्फेक्शन या फिर कोई और प्रॉब्लम पर्सन को फेस ना करनी पड़े, तो एज ए प्रोटेक्टर क्या करती है, वो वर्क करती है। फोर्थ आता है हमारा क्लिनिकल एडवोकेट। एडवोकेट क्या होते हैं हमारे वकील। क्लिनिकल मतलब हॉस्पिटल में एज ए वकील वो क्या करती है, पेशेंट का वर्क करती है। पेशेंट के कोई डाउट्स हैं या कोई बातें हैं जो वो डॉक्टर को नहीं बता पा रहा है, डॉक्टर से उसको एनजाइटी हो रहा है, तो वो nurse को बताता है, nurse उसके पॉइंट्स क्या करती है, डॉक्टर को बताती है। तो वो क्या करती है, एज ए एडवोकेट वर्क करती है, on the behalf of the patient क्या करती है, वो वर्क करती है। फिफ्थ हमारा आता है केयर मैनेजर, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, केस मैनेजर। क्या करती है वो पेशेंट को केस को हैंडल करती है अकॉर्डिंग टू देयर सिचुएशन कि उसको कैसे पेशेंट को केयर देनी है, किस किस टाइम पे केयर देनी है, कैसे पेशेंट किस पोजीशन के अंदर पेशेंट कंफर्ट है, कौन सी पेशेंट के पोजीशन लेना चाहता है या फिर प्राइवेसी कैसे मेंटेन करनी है। तो क्या करती है एज ए केयर मैनेजर क्या करती है, वो वर्क करती है। नेक्स्ट आता है हमारा रिहेबिलिटेटर। रिहेबिलिटेटर का मतलब रिहेबिलिटेशन क्या होता है कि पेशेंट को फिर से उसकी वर्किंग कंडीशन में जो पहले पर्सन हेल्दी था उसी कंडीशन में लेके आना। बीमार होने के बाद वो हॉस्पिटल में आया तो उसको फिर से उसकी हेल्दी लाइफ के अंदर लेके आना। तो nurse क्या करती है एज ए रिहेबिलिटेटर वर्क करती है, उसको फिर से उसकी वही हेल्दी लाइफ गेन करने में उसकी हेल्प करती है। फिर क्या होता है हमारा सेवन कंफर्टर। वो पेशेंट को क्या प्रोवाइड करती है, कंफर्ट प्रोवाइड करती है, जिसके अंदर पर्सन क्या रहता है, कंफर्ट रहता है। मतलब जो एनजाइटी वगैरह होती है ना पेशेंट की, वो क्या कर देती है, रिमूव कर देती है, ठीक है। उससे क्या करती है, एक हेल्दी वे में क्या करती है, वो कम्युनिकेट करती है, उससे रिलेशनशिप मेंटेन करती है ताकि पेशेंट कंफर्ट रहे। कंफर्ट रहेगा तो अच्छे से ट्रीटमेंट में वो हमारे साथ क्या करेगा, कोऑपरेट करेगा। एट्थ पॉइंट हमारा कम्युनिकेटर। एज ए कम्युनिकेटर क्या करती है, वो वर्क करती है, पर्सन से अच्छे से कम्युनिकेट करती है, उसकी जो प्रॉब्लम्स है उनको फाइंड आउट करने की क्या करती है, कोशिश करती है। अच्छी कम्युनिकेटर होगी तभी वो क्या करेगी, ये सब कुछ कर सकती है। कम्युनिकेटर को हम क्या बोल सकते हैं, वो क्या मेंटेन करती है, I P R. I P R क्या होता है हमारा, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप क्या करती है, मेंटेन करती है। किसके साथ, पेशेंट के साथ और उसके फैमिली मेम्बर्स के साथ, ताकि वो क्या कर सके, जो पर्सन है उसकी प्रॉब्लम्स को फाइंड आउट करे, अच्छे से प्रॉपर डायग्नोसिस बना सके और उसके लिए बेस्ट सिचुएट वो क्या दे सके, ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर सके। नाइन्थ पॉइंट हमारा आता है टीचर और एडवोकेटर। वो उसको क्या करती है, हेल्थ एजुकेशन से रिलेटेड टीचिंग करती है, उसको एडवोकेट करती है, एजुकेशन देती है कि अकॉर्डिंग टू सिचुएशन पर्सन को कैसी डाइट लेनी चाहिए, कैसे अपनी हाइजीन मेंटेन करनी चाहिए, कौन कौन सी मेडिकेशन किस टाइम पे लेनी चाहिए, इस चीज़ से रिलेटेड उसको क्या करती है, एजुकेशन प्रोवाइड करती है या फिर गाइडेंस प्रोवाइड करती है। टेंथ आता है हमारा काउंसलर। वो क्या करती है, पर्सन की काउंसलिंग करती है, पर्सन की होगी, फैमिली मेम्बर्स की होगी, सबकी क्या करेगी, काउंसलिंग करेगी कि कैसे उनको अपने आप को मेंटेन रखना है या फिर कोई भी गलत चीज़ें जो अपनी लाइफ में यूज़ कर रहे हैं उनको कैसे अवॉइड करना है, जिससे वो क्या कर सकते हैं, डिजीज़ से प्रिवेंट हो सके। तो काउंसलर की तरह भी वो क्या करती है, वर्क करती है, उनके माइंड में कोई नेगेटिव थॉट्स वगैरह तो उनको रिमूव करने की वो कोशिश करती है। तो ये हमारे क्या थे, roles and the function of the nurses.